नमस्ते बच्चों आज हम क्लास नाइन के सेगंड इफिलेशन में आने वाले पार्टों में से दुख पार्ट का विस्टेशन करेंगे जिसके रचईता है येश्पाल जी पार्ट को शुरू करने से पहले थोरे पार्ट के कभी के बारे में जान लेते हैं कभी येश्पाल जी प्रेमचंदत्तर कहानी में येश्पाल जी का नाम अग्रणी है प्रेमचंदत्तर कहानी मतलब प्रेमचंद जी से पहले या प्रेमचंद जी के साथ लिखे के कभियों में से उनका नाम भी सबसे आगे आता है उनका जन फिरोजपोर छावनी में तीन डिसंबर सन 1903 में वह था अश्वाल जी ने पारमविक शिक्षा स्थानिय विद्धालाई से मतलब फिरोचपुर से तथा उच्च शिक्षा लाहोर से पाही पकिस्तान में जो है लाहोर उदर से उन्हें उच्च शिक्षा ली वे क्रांतिगारी विचारयों के वेक्ति थ साथ मेलकर भारती सतंद्रता अंदुलन में भी भाग लिया था उन्हें भगत सिंग के साथ भी भारत के सतंद्रता अंदुलन में अपना भाग दिया था उनकी भाशा से लिए प्रशाद गुन संपन्य और कलात्मक है एश्वाल जी के कृतिया इस पकार है उपन्ना से पुटा सच तेरी मेरी उसकी बात दिब्या कहानी है ग्यांदान तर्क का तुफान पिंजरे की उरान फूलो का कुर्टा उत्तर अधिकारी और उनकी आत्मगता है सिन्हा बलोकन उनकी मित्तू 1977 में हुई तेरी मेरी उसकी बात पर येश्वाल जी को साहित्य अकादमी पुरुषकार मिला उनको पद्मभुषन पुरुषकार मिला और कुछ वर्ष्व तेक उन्होंने विपलव नामक पत्रिका में संपादन भी किया है इती थोरी बहुत कभी के बारे में जानकरी अभी जाते हैं पार्ट में पार्ट का नाम है दुख जीवन में सुख और दुख के मेल से ही जीवन बनता है ठीक है तो इस पार्ट में हम लोग देखेंगे कि हम लोग को थोरी थोरी चीजों में जो दुख मिलता है उससे भी बहुत जादा दुख बाहर के बहुत सारे लोगों को मिलता है इससे वो लोग झेलते हैं इससे वो लोग जूचते हैं और अपने जीवन को आगे बराते है लेकिन हम लोग थोरी थोरी दुख के कारण ही अपने जीवन को उधर में ही खतम कर देते हैं जीवन को उधर में ही रोक लेते हैं इस पार्ट का जो मुलभाव है वो हम लोग थोड़ा परेंगे मुलभाव है मानव मन की कौमल अनुभूतिय उपर आधारित एक भावना भावना से यूक्त कहानी कारण ने दुख के बनावटी एवंग सभाविक रुपों की बड़ी शुक्ष्मता से इस पार्ड में दुख की बनावटी जो बनावटी दुख है जो जैसे किसी ने तुम्हें एक डाड दिया तो तुम्हें बहुत ज्यादा दूख का एसास होगा पापा ने तुम्हें थोड़े गल्ती के वज़े से बहुत ज्यादा दाटा है तो पापा के उपर तुम्हें नफरत आ गया या दुख आ गया जिसके कारण तुम खराब से खराब कदम भी उठाते हो अपने जीवन में ऐसे जो चीज है इन बनावटी और इसको बनावटी द दुख एक अनुभुती का नाम है एक भावना है हम लोग का कि आभी दुख है हम लोगे जीवन में यह एक भावना है अनुभुती है हम लोगे इसे अमीरी गरीबे के पल्ड़े में नहीं तोला जा सकता इसको हम लोग अमीर और गरीब के पल्ड़े में मतलब तराजू में नहीं तोल सकते इसको दिलिप की पत्नी है मा और बच्चे की भूक ए मा के दुख की अनुभुतियों में काफी अंतर है दिलिप की पत्नि km कारणवर्ष लिप से अलग हो जाती धिलिप को छोभ के चली जाती है थोरी सब्सक्रे के बजँ के वजह से हैं Wor noch में दूसरी तरफ और की एक बच्चा जो अपने मा करें दुख को ज्हेलता हुए पारिवारिक दुख को ज्हेलता ह МУरा रात के ठ्टंने बाकर है कि इसे कैसे अपने परिवार को हो समालता है कैसे अपने परिवार को हर एक क्यर्ष्ट झेलता है ऐससे दुख को भी हम लोग किधर में देखेंगे हैंgeht माईक बनावती और रसिला मतलब जिसमें रोमान्स होता है थोड़ा बहुत मजदार होता है ऐसा है हमा का जबकि भूकी मा का दुख सावाबिक है मतलब ओश जिवन पर रुकी नहीं चलती जा रही है जहां हेमा बनावटी और रसीला दुख पाठोकों के दिल में कोई हमदर्दी पैदा नहीं करता है मतलब हम लोग जब परेंगे तो हेमा का दुख हम लोग को बना बटी लेगा आप लोग जब परेंगे तो आप लोग को भी बना बटेंगे लेगा आज हम लोग उस पाट को जब इसलेशन करेंगे तो आप लोग को सुनने में वह देख आपको पता चलेगा कि कि किसका दुख ज्यादा दर्दनागे द्रभिक है ज्यादा दुख देता हैं हम लोगों को ये बूल रहा रहा है वही भूकी मा का सभाविक दूख हमें सोचने पर विवश कर देता है और भूकी मा का सभाविक दुख की ऐसे दुख को लेकर वो शुद्र औरत कैसे अपने जीवन को वेटिद कर रहा है तो पाट में जाते हैं पाट का नाम ही है दुख ठीक है जिसे मनुष्य शर्वपेक्षा अपना भरुशा करता है शर्वपेक्षा अपना भरुशा करना मतलब जो इसको आप लोग मतलब दिल से अपना समझते हो जब उसी के उसी से अपमान और तिरसकार प्राफ्थ हो जब उससे ही आपको अपमान मिले और तिरसकार मतलब अनादारता मिले जो आपको तिरसकार करें आपको प्यार ना करें अनादार करें प्राफ्थ हो तब आप तब मन ब्रितिशना से भर जाता है तब मन में विरक्त बादा प्रिदा हो जाता है उस बंदे के लिए मैंने इतना कुछिम है और आज इसी बंदे ने मुझे तिरस्कार किया है तो इसकी तरफ गिंड़ति ब्रतिशने ईपर परशा गी विरापौर ह Producer कि अगटना है हम लोग के आशपरोस में धेश में लगे रहेते हैं थोड़े थोड़े बातों के लिए किल्प किसाईट कर लेते हैं मर जाते हैं अत्म अठ्ठा कर लेते हैं इस शब्दों से इन शब्दों में बता सकना संभब नहीं है इसे शब्दों में बता सकना संभब नहीं है कभी बोल रहे हैं कि इस चीजों को हम लोग शब्दों में बया नहीं कर सकते हैं कैसे दुखों को कारण दुख के कारण लोग थोरे थोरे चीजों में अपने जीवन द्युपत को रोख देते हैं अपने जीवन को मतलब ही खराव रस्तों का चैन करते आपने जीवन श्राव में पुर्णना सतंद्रत है यूमी इन्हें के अना की पत्नी क्या कोOoh ने कुझणकर सेंटी थी ति। इसके कि उसकाаются सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरुप चलने के लिए उसके प्रतिया अनुरुक्ष था इतनी आंतरक्ता मतलब एक दूसरे के मतलब डाय हाट फ्रेंग जिसे कहते हैं ऐसे लोग थे वह लोग और वह लोग एक दूसरे के पती अनुरगते थे अधिक चाहना मतलब ज्यादा से ज्यादा चाहते थे दिलिप अपनी पत्नी को ज्यादा से ज्यादा वो प्यार करते थे बहुत से लोग इसे अती कहेंगे बहुत से लोग इसको अती कहेंगे मतलब जादा प्यार करना अती प्यार करना अती प्यार करना ऐसे कहेंगे पर इस पर भी हेमा को संतुष्टी ना कर सका और हेमा केवल दिलीप के ठीक है यह पर इतने प्यार करने के बाद भी हेमा को संतु संतुष्टी प्राप्त नहीं हुआ उसका जीवान में संतुष्टी नहीं है कि हाँ धिलिप मुझे प्यार नहीं करता है उसको ऐसा लगा ठीक हम लोग जब लोग जाता प्यार करते तब भी अगर कोई भी इंसान आपको आके बोले कि आज सोचो कि आप बहुत संदर लग रहे हैं तो आप अगर तुम सोचो कि नहीं नहीं दिमाग के हैं कि हाँ आज मैं संदल लग रहा हूं इसलिए तुझे बुला लग रहा है यह हम लोग दिमाग को पढ़ने की कोशिश करते हैं लेकिन हम लोग उसका उल्टा ही मतलब निकाल लेते हैं हर एक चीज में निगेटिविटी हम लोग को पहले असर करता है ठीक है तो यही है हमा के मन में आय और दूसे दिन मा के घर चले गए और दिलीफ एक दिन अपने सहली के साथ सिनमा देखके आई ठीक मतलब पती का घर छोड़कर माई के चली गई माँ के घर चली गई तब दिलिब के मन में शौब का अंत ना रहा दुख का कोई अंत ना रहा तब दिलिब को ऐसास हुआ कि अगर मैंने जिसके ओपर जादा भरोजा क्या था उसनी मुझे मतलब विश्वास नहीं किया तो मैं यह जिं दिन पर पानी परसता रहा वर्शा के नितूँ था तब सिदमबर में ज्यादाा दर्वारिश होता है और पीर भी रूख जाने के बाब जूद भी बारिष के रुख जाने के बाब जुद भी मंदर बारिष स ख़तम होने का टाइम होता है और रुख जाने के बाद बीदीन भर से बारिष ठपकता ही रहा दिलिग बेठक पर खिर्की और दरवाजे पर पड़े डाले बैठक पैठक मतलब जहां जत्तिभाप और ग्यानली मतलब पश्चताप ठीक है इसमें स्वयंग यतना बन जाता है समय काटना यतना के समान लगता है मतलब कोई आपको टॉर्चर कर रहा है ऐसा लग रहा है दिलिव को एक मिनिट गुजरना मुश्किल हो जाता है तब उसके दिमाग में से एक ही चीज टॉर्चर को प्रस्किल लग रहा था है मिए को के समय को बित्ता ना देख दिलिव केंच कर सो जाने का यतना करने लगा और समय जैसे नहीं कट रहा था इसलिए दिलिव ने खुँद से जोड़ जबर्दस्ती खुद को सुलाने की कोशिश कर रहा था सो जाने की प्रतन कर मतलाब उसको बहुत दुख लगा था इसलिए व आग खुल नहीं पा रहा था इसली यहिए आखों से आखो को थोड़ा और दरवाजे के ओर जहार भॉख़र करेगा उसकी ऊर देखने लगा कि भाई है कि कोई और है कि छोटा है ने परदे को हटा कर पूझा फञिका सब बंद रखाइब बंद करके रखा हुए थे लिए तो पर्दय को हटाकर भाई जी आपको कही जाना ना हो तो में मोटोर सीद्य कर ले जाओ है पर्दा को थोड़ा हटा कर भाई ने पूछा च्छोटे बाईने बड़े भाई दिलीब से पूछा कि अगर आपको कही ना जाना हो İşte कि अ और इस बीगने से मतलब यह भी भीगने लग रहा था भाई से बात करना तो इस बीगने से चुटकारा माने के लिए उसने हाथ से इशारा दिया हां ले जाओ ले जाओ हाथ से इशारा दिया आख बंद कर लिए और फिर से आख बंद कर लिए दिबार पर टंगे क्लॉक ने कम जाए और जुछ ना दी दिलिप को इनुभाए कि कि है वह यू ही केद में परा रहेगा। में तब ही मैसूस हुआ किसे ही केद में और दुप को सहता जाएगा। वह कुछ नहीं करेगा उसका जीवा निदर में घतम हो जाएगा यह उसने अपने आप में सूचने लगा उठकर खिरकी का परदा हटा कर देखा उठकर खिरकी का परदा हटा कर देखा बारिश थम गई थी तब बारिश बंद हो गया था अब उसे दूसरा भाई हुआ अभी दूसरा एक भाई उसके दिमाग में आया कोई बेठेगा और और उप्रिय चर्चा कर चल चला देगा और अगर कोई शाम को कोई भी आ घी आ गया बहुत नहें जिसमें मजा नहता हो ऐसा कोई बात छेर देगा उसको ऐसा लगा वह उठा ओ यहां पे लेटा वहा वह उठा ह् की साइकल ले ख्यों से बचता हुआ यह और उसे अधिक लोगों की निगाओं से छिपता हुआ दों मौरी दरवाजे से बाहर निकल शहर की पुरानी फसिल के बाग से होता हुआ मिंटो पार्ग जा पुझा तो उससे अधिक लोगों से बचकर लोगों से बचकर अगर कोई लोग देखेगा तो उसको बुलाएगा उससे बात करेगा इन से बचकर वह दर्बा से बाहर निकल घर के घरदवाय से बाहने कर सहर की पुरानी फसिल के बाग से होता हुआ सहर की पुरानी फसिल के बाग का मतलब होता है नगर या बस्ती के चारो और की दिवार जगर या बस्ती में चारो और में जो दिवार होता है इनसे बच कर को सब्सक्राइए पार्क में जाकर उस लंबे पार्क नाम में पानी भरी घास पर पचवा के टेजस्च जोके में ठीटोल्ने से लिए उस समय को ना था ठीके उस लंबे चोह मैदान में मतलब वह वह मिन्टो भर כर बहु Ländern है हुदर में जाकर भरी घास पानी भरी घास क्योंकि वारिस वा था उदर में घासों के उपर भारासों के तिनकों में बारिस जमा हुआ था ठीक है और पच्छवा के तेज जो क्यूं मतलब पच्छिम एस हवा से तेज जोगों में ठिटूर ने के लिए ठिटूर के मतलब शितलत का ऐसास या शर्दी का ऐसास जो होता है उसकोड जाना या कापना जिसे कहते हूं उसको उस समय को आता इन सब चीजों से चीजों से जुझने को नाता उस समय ठीक है उस एकान्थ में एक बच्चे के शहारे dengan साइकल कशिरी बेढ़ गया। उस एकान्थ मिंटो पार्क में वीस एकान्थ परिवेश में वो एक बेंच के साइकल कोक्रा किया और रुब ऊधर में बैठा और शीर से टोपी उतार बैंच पर रगके और शीर में मंकी केप या सर्दी से भचने के लिए जो केप लगाते हैं मोग ओकेप को उतार कर वह बेंच पर रख दी सिर में ठंड लगने से मस्तिक्षका की कुछ कम होई और सिर अध्य ज्यादा लगने से मस्तिक्षका में जो बेचे निदी जो वेकेल होता थी वह तुरह कम हुई उसक वो बिमार हो जाए उसके अगर थंड्ड लंगने के वज़े से वो ज्यदा बिमारी आ जाए उसके हालव घरनकी अगर उसके पलव तो न फोटने क Tiffany मेल में अपनी गुषन को सिल selbst और वो सब्सक्राम साथ कीस अपने करना और उसका नहीं था नहीं कि तरे Reto Kauh singing अप्सकी दिमाग में अगा किम ऊप से निया किसी को अपने धुक का भाग लेने के लिए हो किसी को अपने धुक का भाग कुछ अवाज हम मतोस नह depend séries तो यह भाग किसी को लेने नहीं देगा एक दिन मित्व दबए पाव आएगी एक दिन मुत उसके दब पाव आएगी मुत जब आता है तो इसका आवाज नहीं होता है ठीक है और रोग के कारण रिदे की वेथा और रोग को ले उसके सीर पर सांतोना का हाथ फ़ेर उसे शांत कर चले जाएगी और रोक की वेथा के कारण उसके जो मौत हुई इसके कारण है उसके सर पर हाथ बलाते हुए उसको शांत कर जाएगा उसके शरीर को प्रठंडा कर जाएगा मणने के बाद लोगों के शरीर ठंडा पड़ जाता है ठीक है उस दिन जो लोग रोने बैठेंगे उसमें हेमा भी होगी यो और इसके मोन अन्दाज कर अपने वहार के लिए बचल और वचटाएगी और उस दिन उसको कोकर हिं ओनाने अपने जीवन में जो नुक्सान किया है उसका अंदाजा अफस्ताएगई और खूद पचलएगी कि उसने यसा क्यूं किया था वी पौके यही बदला होगा अपनी पतनी के लिए चुपचाप धुख सहने का निश्रय कर उसने शंतुष्त का एक दिरगा निश्यास लिया उसने शंतुष्त का दिर्गा निश्याश लिया दिशास दिया करबर बदल ठंडी हवा खाने के लिए वह बेड़ गया और करबर बदल के पश्च्चु में दिशास से जो हवा आ रहा था हूं उसको खाने के लिए उसने वह उधर बेड़ गया समीफ ही तिन फड़ांग पर मुख रेलवे लाइन से कितनी ही गारिया गुजर चुकी ही यह फड़ांग मतलब होता है जमीन की दूरी नापने का एक मान जिससे 220 गज के बराबर होता है फड़ांग मतलब जमीन के दूरी उकुम आपने के लिए यूज किया जाता है यह लाइन से गारी जाने के गारियों की गुजर चुकी थी कितनी ही गारिया गुजर चुकी थी उदर बेठते बेठते इस लाइन से बहुत सारे गारिया गुजर चुकी थी उदर दिलीब का ध्यान गया था उस तरफ दिलीब का भी ध्यान गया अब जब फंटियर मेल तुफ करता हुआ गुजरा तो दिलिव का कि दिलिव ने उस और देखा उस- में देखा लागाथार फास्ट और से क्लास के दिबते निकलने वाले तीवरे प्रकाश से समझ गया लगाधार 1st class class 2nd class training में सिर्वाइक में पृंपर हो से ही प्रतिकार अन्याय के प्रतिकार की प्राइलि से देख उसका मन थोड़ा हलका हो गया कि अभी तक शे बचेसे लेकर अभी तक वो थंड़ा से जूज रहा था है इसलिए उसने खुद को टॉर्चर किया सब्सक्राइब इससे मन में कि उसका मन थोड़ा बहुत हलका हो गया बोल लोटने से भाट दी दर्वाजे पोचा मतला कि इतने देर तक बेटकर और उसको ठंडे का मैसूस हुआ और वह ठंडे का होना उसके शरीर में भी भाकी था उसको ठंडा लग रहा था इसलिए वह साइकल पर नहीं चरा वह पैदल ही साइकल को लेकर बागो- मस्जिद में आसवाज मियाथ ॉस में प hurricane और एक ट्रस they friendly दर्वाजे जिसे कहते हैं या तो दार वाजए पोच्छा बड़े से बात द्रवाजा थो पक्के होते हैं ऐसे दरवाजय पोचा वो मार्ग में शहित ही कोई वेक्ती दिखाई दिया हो मार्ग में उसको कोई भी वेक्ती उस ठंडे में उस जरा में दिखाई नहीं दिया सरक किनारे स्टब दखरे बिजली के लेंप निश्काम और निर्विकार भाब से अपना प्रकार सरक पर डाल रहे थे सरक पे जो स्ट्रेट लाइट होते हैं वो क्या करते हैं बिजली के लेंप जो स्ट्रेट लाइट होते हैं निश्काम निर्विकार भाव मतल ihren लेंब दे रहा के मनुष्य है मनुष्य की अभाव्व की कुछ परवान ना कर लाखों पतंगे गोले बांध बांध कर इन लेपौ के करें मनिष्य की अभाब की कुछ परवाना करें मनिष्य चारों तरफ ही भ्डिबर भरेपरे हैं इसका परवा यू व्य ह नहीं कुछ पलब पतंगोंने पतंग मतलब एंदुर उन्हें करें 어떻게 17 सद्ग्मॉं लाइट जहां पी देखते हैं उदर में जमाा हो जाते हुंर रावंड राउड लगाए हुसका चकल लगाते ह Jennifer Séo के लाइट के लेंप को लिए चीज्स की बसी डाइंप देख रहे थे घुले बांध बांध कर इन लेंपों के चारों और दुनिया भर के यह अद्बूद नमुने avere पत्यक पत्तंगा यी नक्षत्र की भाती सूरे के भाति अपने मार्क पर चक्कर काट रहा था सूरेज ऐसे प्रुपित्वी के चक्कर लगाता है ऐसे कोई दाय को पति बाल भाइक कोई डाय जा रहा था कोई बाय हो जा रहा था मतलए वर नहीं को आंगे कोई आगे से जा किस ही कोई तक्कर भी नहीं खाता था विक्षो के भीगे पत्ते बिजली के प्रकाश में चम चमा रहे थे और विक्षो के भीगे पत्ते जो बारी से भीग गये थे ऐसे पत्ते कि उपर जैसे लाइट के रोश्णी पर रहा था वह चमक रहे थे एक लेम के नीचे से आगे बढ़ने पर उसकी छोटी परचाई उसके आगे फेलती चलती एक लेम से आगे बढ़ने के बाद ही उसकी छोटी परचाई उससे आगे चली जाती मतलब लेम से गुजरने के बाद उसका लाइट पीछे चला जाता है तो पीछे से लाइट जब हेशे हैं कि बीच बीच में विक्षो की टहणीयों की पर्छाइं अपर से होका निकल जाते हैं विक्षो की जो कि टहनीच इसकी उपर भलाता इसको छोर कर चले जाते हैं। कुछ उसके उपर से निकल जाते हैं शरक्परफण भिगा पत्ता लेंपों की किर्णों का उत्तर सब पर उत्तर है और सरक प्रा हुए जितने भी पत्त्स थे व क्यों सब रत हैं कि यूद्फ गुलाल म Son मैं मुलकुंट और वैस्ञाव कोई तो हुआहे सोच रहा था कि मनिश्य के बिना भी करती कितना हर वेस्ट वह होुआ आपने कायरे क्रम को भी बंद नहीं करता है वैस्ट और रौचक है रोमांच कारी रागता है यह चीज़ देखने में कुछ कदम आगे बरने पर सरक किनारे निम्बू के बिक्षों की छाया में कोई स्वेच सी चीज दिखाई दी कुछ और बढ़ने पर मालूम हुआ कुछ आगे बढ़ा थो उसको मालूम हुआ कोई चोटा सा लर्फा सफेद कुर्टा पाई जामा पहंने एक थाली सामने रख्कर कुछ बेच रहा qui कुछ और आगे बरा तो उसको पता चला कि छोटा सा लगगा जो सफेद पैजामा पैजामा पहना हुआ था वो उधर में थाली समने रखकर कुछ चीज बेच रहा था है कि कष簡 आविक्षः पैका ओश्यक्रीस और आइय्योने भी उसका थ्यान आकर्षत और उसका आयू जो से अज है ale अकटा कर्शन कि कि उसने देखा है रात में सोदा देशने निकिलने वाला इस उनकरन गर्ड के पास मित्थिके तेलो की टिबरी तक नहीं voc छान के तिपरी मतले जब लाइट साय को सैंड शो छाए है तो वह क्या में करते हैं उसमें लेंप बनाते हैं जास-वा-मै करन की फ़ट नहीं था की ऑफ कर हैं लठा हो और शुर्द हवा में इसकूर कर बेठा था जैसे उसके सामने जाने कहरा गुदी लीप ने उसको देखा लारका स्थंड के स्कूर कर बेठा हुआ था अटक कर बेठा हुआ था ते डीलीप के समीफ आने पर उस ने आशा की एक निगाह उसकी और डाली और फीर अके जखा लियीप दिश्दिक आने पर ही उस लर्टे ने आशा की नजर तरद दिखा दिलिप से वडहाय। Khena IDO से देखा दिलिप से देखा भी उस लड़के को देखा लगे मुपड मेर मंतर्खाइन पर हो कई नहीं को शचतूरथा taką कही जो वह चतुरता नहीं थी बल्कि उसकी जगा थी एक कायरता थी तरव वह डर रहा था किसी चीज से छर्दी के कारण पर रहता ऐसा था उसकी थाली भी खुम्चर के थाल नहीं कर घरलु वेवार की मामुलिका झाने कीज नहीं जाती हुट और मिलम यिसमीने होती हाट मेरफ वंट नहीं today पत्लफ नहीं हैंनो जिसमें सभ्सकते है इसमीन उसने किम मर्दौ वादि को उससे ताली क्या समय थे पतली थाली कि भी आपने के लिए कि उसके मेरे था थाली में कागच के आठ टुक्रे पर पकोरे की बराबर डेरिया लगा कर रग दी गई थी थाली में मंदोने 2 पंद सब्सक्राइन इस थालिम और उधर में में और के बड़ भी दोड के तरभी कुछ छीज लगावा था इस फंडी रात में अ में दो व्यक्ति बाहरा हुए वह चोटा सा मनिष्य नहीं कितना भेद होता है संब्सक्राइब। इंसनियत नाम का भी कभी कभी भेद कлекा किसा दीवारों को में बहुते हैं कि जो दिफ्रेंट को हैं अमीर करा है अमएर गरीब इन सब कर चला हाता है दिलीब को समीफ बच्चे ने उंगली से उसको गन्ना भी नहीं आता है उंगली से गिन रहाता है कितने हैं एक दो तीन चार ऐसे करके गिन रहा था है गिनकर जवाब दिया आठ पेसे मतलब आठ थेरिया था आठ काकज के तो आठ पेसे होंगे दिलीब ने केवल बात बराने के लिए पुछा दिलीब उससे बात करना चाहता था ताकि उसका भी मल हलका हो जाए लगका को भी लगे कि ना कोई है उसका सोदा खरिदने वाला इसलिए वह बात बनाने के लिए पूछा कुछ कम कर लेगा दिलीब ने मुझा कि कुछ कम होगा आठ थेरिया आठ पेसे में से तोरह कम होगा तो सोदा भीग जाने के आशा से जो प्रफुलता बालक के चेहरे पर आ गई थी जो चीज लेके आया था वह चीज बेचने के भाब से उसके मन में प्रफुलता आयी थी वह दिलीब के इस सबस्था करेगी और इस कंप पैसे में बेचाती इस उत्तर से दिलीब द्रबित हो गया पीसन को क्पेशह कि यह पैसे पूछा कि दॵिध कि मां को देखा इसमिन पूछा स्वेस्ट निभिचय कि हो यह शका है के अपने रूमा को दिए याária निगा और पकुर्वे अधोर उसमें बंबालिया लड़कों की लड़के की बेस्क्रता देख मतलब उसका जो सोधा बेजने का जो वेस्ट विजिनेस था उसको देखकर वो अपना रुमाल लिकारकर उसको दे दिया और सब चीज़ बांद कर रुमाल में दिलिब ने लिया आज इतना ही इसका बाकी पार्ट हम नेक्स क्लास में आपको बिस्लिशन करेंगे अगर इतने तक में किसी तरह की कोई परिशानी होता है तो आपके पास मेरे कंटक नंबर है उसमें रात के 8 वज़े से लेकर 10 वज़े तक आप हमें फोन करके पूछ सेकते हैं कोई भी परिशानी हो तो हाप हमें पूछ सेकते हैं आज के लिए इतना ही धन्यवाद